हेलो गाइस, क्या हाल चाल है आपके? Welcome to ZAKAS classes, this is Byomkesh और आज हम पढ़ने जा रहे हैं आप ही की Class 9 Mathematics का चैप्टर नंबर 1, क्या है? Number System. नंबर के बारे में 8 क्लास से पढ़े हैं हम। फर्स्ट चैप्टर वो भी था, ये भी फर्स्ट चैप्टर है, उससे थोड़ा लगाव तो रखता ही है। पहले क्या देखेंगे, नंबर्स क्या है, और आप सबको पता होगा 1 2 3 4 ये सब नंबर है, पर ये नंबर जितने भी हैं इनको बहुत सारे टाइप्स में डिवाइड किया गया है। तो वो क्या क्या है, तो पहले तो मैं तुम्हें एक बात बता देता हूं कि ये वीडियो थोड़ा लंबा चलेगा क्योंकि पूरे बुक को line by line detail explanation के साथ क्लियर करना में थोड़ा टाइम लग गया। और छोटे वीडियोस पे बिलीव मत करो क्योंकि हमारा टारगेट कितना है, 95% प्लस, उसके लिए थोड़ा सा तो पढ़ना पड़ेगा। एक चैप्टर दो ढाई घंटे का चलेगा, पर मैंने टाइम स्टैम्प दे रखा है। मान लो तुमने आज 1.1, 1.2 कवर किया, कल 1.3 से स्टार्ट करना, ऐसे करके तुम टॉपिक वाइज कवर कर सकते हो। तो तुम्हारे आसानी के लिए मैंने टाइम स्टैम्प लगा रखा है जो कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में तुम्हें मिल जाएगा। तो पहले शुरू करते हैं कि नंबर्स के टाइप क्या क्या है। तो सबसे पहला टाइप्स क्या होता है, नेचुरल नंबर। क्या होता है? Natural number. ये कौन सा नंबर है? 1 2 3 4 5 6, ऐसे जो जो जाएगा, 1 2 3 4 5 ऐसे करके जो जो जाते हैं। और इसका एक सिंबल है जो तुमने 8 में शायद ना पढ़ा हो, पर 9th में तुम्हें जानना पड़ेगा। सिंबल क्या है इसका? एन। नेचुरल नंबर है, एन है, आसान है याद करने में भी। आप एक नंबर हम पढ़े थे, चलो नंबरिंग कर देते हैं, आसानी होगी बोल के। होल नंबर, कौन सा number? Whole number. Whole number कौन सा होता है? 0 1 2 3, ऐसे बढ़ता बढ़ता चला जाएगा। और इसका सिंबल क्या होता है? उसका एन था तो इसका डब्ल्यू। अब नेक्स्ट हम क्या देखते हैं? इंटीजर। क्या देखते हैं? इंटीजर। इंटीजर क्या होता है? Minus one, minus two, minus three भी उसमें इंक्लूड होता है। क्या होता है? इंक्लूड होता है। Minus one, minus two, minus three, minus four, ऐसे तो जाएगा। और क्या होता है? 1 2 3 4 भी जाता है। तो अगर एक जगह पे लिखें तो कैसे लिखते हैं हम लोग, कि ऐसे लिखते हैं, यहां से 0 हो गया, 1 2 3 ऐसे बढ़ता जाएगा। और इधर कैसे जाएगा? Minus one, minus two, minus three, इधर बढ़ता जाएगा। ये सब क्या है? इंटीजर है। इसका सिंबल क्या है? आई मत बोलना, आई नहीं होता, इसका सिंबल होता है जेड।
सर जेड क्यों आई लिख देते तो क्या तकलीफ होती सर, याद रहता आसानी से। तो मैथ के बुक में दिया गया है तो इतना तो याद कर सकते हो। अब देखते हैं रैशनल नंबर। रैशनल नंबर बहुत अच्छे से मैंने पढ़ाया था, जो कि तुम्हारे क्लास 8 का अभी भी पढ़ा रहा हूं तुम्हारे जूनियर्स को। नहीं देखा तो बता देता हूं कि रैशनल नंबर क्या होता है। ऐसा एक नंबर जिसको p बाय क्यू के फॉर्म में लिख सके हम, और जहां पे p कोई भी इंटीजर हो सकता है, पर क्या होता है, q will not equals to zero, q zero नहीं होना चाहिए। और रैशनल नंबर में क्या आते हैं, one by two, one by three, और ये सब आते हैं। ये होल नंबर आता है, इंटीजर आता है, नेचुरल नंबर आता है, ये सब लोग रैशनल नंबर के अंदर आते हैं। क्यों बोलने से सर ये तो p बाय क्यू के फॉर्म में नहीं है, पर one by one, two by one इसको ऐसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं, इसलिए ये भी रैशनल नंबर है। और रैशनल नंबर का सिंबल क्या है, इसका सिंबल, इसका सिंबल है क्यू। क्यों नहीं क्यू, क्यू इसका सिंबल है जो तुम्हें याद रखना है। ये सब तो तुमने पढ़ा होगा। आप Number System में और एक नंबर, मैंने जैसे बताया था रियल नंबर जो दुनिया में एग्जिस्ट करते हैं रियल नंबर, और एक होता है इमेजिनरी नंबर। तो रियल नंबर फिर दो पार्ट्स में डिवाइडेड है, एक होता है रैशनल नंबर, दूसरा होता है इरेशनल नंबर। तो इस चैप्टर में हम इरेशनल नंबर भी देखने वाले हैं, पर उससे पहले तुम एक बात जान लो कि एक दो क्वेश्चन आ सकता है, एग्जाम्पल में भी दिया हुआ है तो मैं बता देता हूं कि नेचुरल नंबर के अंदर 1 2 3 4 5 आ रहा है और होल नंबर के अंदर 0 1 2 3 4 5 करके जा रहा है। तो क्या हम बोल सकते हैं कि all natural numbers are whole number? क्योंकि नेचुरल नंबर में जितने नंबर हैं वो भी आते हैं, प्लस एक जीरो एक्स्ट्रा आता है कहां पे, होल नंबर में। और हम क्या ये बोल सकते हैं कि all whole numbers are integer? क्योंकि सारे होल नंबर्स के साथ साथ उसके नेगेटिव भी आते हैं, जैसे माइनस वन माइनस टू इंटीजर में। तो हम ये बोल सकते हैं कि all whole numbers are integer. वैसे हम क्या ये बोल सकते हैं कि all integers are rational number, क्योंकि सारे इंटीजर को p बाय क्यू के फॉर्म में लिखा जा सकता है। समझ गए? तो यहां से क्या पता चलता है कि वो natural number, whole number, integer सारे किसके अंदर आते हैं, रैशनल नंबर के अंदर आते हैं। समझ गए? क्लियर है? अब हम मूव करेंगे इरेशनल नंबर की तरफ। Before that pause the video and note it down. दो symbol, learn the all symbol. अब हम क्या देखेंगे, इरेशनल नंबर। नेक्स्ट हेडिंग लगा लो, इरेशनल नंबर। और एमसीक्यूज की चिंता मत करो, टर्म वन में सर एमसीक्यू आएंगे, वो भी जब उसका टाइम आएगा, मतलब पहले थोड़ा पढ़ेंगे, उसके बाद एमसीक्यू का टाइम आने पर यही चैनल में तुम्हें फ्री ऑफ कॉस्ट एमसीक्यूज मिल जाएगा। अभी लेक्चर वीडियोस और Notes मिल रहा है, सही टाइम आने पर एमसीक्यू भी फ्री मिलेगा। कहां पे? आप ही के अपने चैनल zakas classes में। थोड़ी ही दिनों बाद मिल जाएगा यार, ज्यादा टाइम भी नहीं लेने वाले हम, हमारे पास ऑलरेडी है, बस थोड़ा वेट कर रहे हैं सही टाइम आने का।
हाँ तो देखो इरेशनल नंबर, तो इरेशनल नंबर क्या है, रेशनल नंबर क्या था? The number which can be written in the form P by Q. तो ये क्या होगा, द नंबर, ये वो नंबर है which can't be, जिसको नहीं लिखा जा सकता, can't be written in the form, in the form P by Q. और वहां पे क्या होना चाहिए, P by Q, form P by Q where P, where Q will not equals to zero and P is any integer. तो Q में अगर जीरो होगा तो ये इरेशनल होगा, पर Q में अगर जीरो नहीं होगा और P by Q form में उसको लिखा जा सकता है तो वो रेशनल है। अगर उसको वो फॉर्म में नहीं लिखा जा सकता है तो ये इरेशनल है। समझ गए? तो कुछ एग्जाम्पल दीजिए सर। तो मैं कुछ एग्जाम्पल देता हूं, वो क्या क्या है। जैसे तुम्हारा हो गया रूट टू, एग्जाम्पल में root two, root three, root five, root seven etcetera. अब बहुत बच्चे बोलेंगे सर ये रूट वाला सिंबल अगर किसी भी नंबर के ऊपर बैठा दें तो क्या वो इरेशनल बन जाएगा? नहीं। कब बनेगा? मैंने यहां पे रूट फोर क्यों नहीं लिखा? मैंने यहां पे रूट फोर इसलिए नहीं लिखा क्योंकि रूट फोर क्या होता है, root two into two equals to two, तो टू का स्क्वायर फोर होता है, तो फोर का स्क्वायर रूट कितना होगा, टू होगा। तो जिसका स्क्वायर रूट एक नॉर्मल नंबर निकल जाए, जैसे root nine equals to three, ये सब क्या है, रेशनल है। पर जिसका प्रॉपर स्क्वायर रूट ना निकले, जैसे रूट टू का, बता सकते हो किसका रूट टू होगा, पॉइंट में निकलेगा वन पॉइंट टू वन समथिंग, ऐसे निकलता जाएगा, तो उसको क्या बोलते हैं, इरेशनल नंबर बोलते हैं। सर तो रूट सेवनटीन क्या होगा? तुम्हें लग रहा है इसका स्क्वायर रूट कुछ निकलेगा? नहीं निकलेगा, तो ये क्या है, इरेशनल है। पर जिसका स्क्वायर रूट निकलेगा, जैसे रूट सिक्सटीन, किसका स्क्वायर है सिक्सटीन, फोर का, तो रूट सिक्सटीन कितना होगा, फोर निकल जाएगा, तो वो क्या है, रेशनल है। जिसका स्क्वायर रूट ना निकले, तुम ये एक अंदाजा लगा सकते हो, जिसका स्क्वायर रूट ना निकले वो नंबर का स्क्वायर रूट लगा देंगे तो वो क्या हो जाएगा, इरेशनल नंबर हो जाएगा। तो ये बात था। तो तुम्हें तो पता है कि रेशनल नंबर जितने भी होते हैं, वो चाहे इंटीजर हो, होल नंबर हो, नेचुरल नंबर हो, उन सबको हम एक चीज में रिप्रेजेंट कर सकते हैं जिसका नाम है नंबर लाइन। क्या नाम है? Number line. तो क्या इरेशनल नंबर को नंबर लाइन में रिप्रेजेंट किया जा सकता है? तो तभी दो साइंटिस्ट ने बोले थे, कौन? हमारे दो मैथमेटिशियन, मैथमेटिक्स वाले ने बोला था कि क्या नाम था उनका, कांटोर एंड डेडकाइंड।
क्या नाम था? कांटोर एंड डेडकाइंड, दो साइंटिस्ट मैथमेटिशियन थे, उन्होंने बोला था कि कोई भी नंबर क्यों ना हो इस दुनिया का, उसको नंबर लाइन पे रिप्रेजेंट किया जा सकता है। और तुम्हें पता है कि नंबर लाइन कुछ ऐसा दिखता है, 0 1 2 3 ऐसे बढ़ता चला जाएगा, इधर माइनस वन माइनस टू माइनस three इधर ऐसे आता है। तो यहां पे कहीं पे भी रूट वाला तो कोई नंबर नहीं है, तो इसे कैसे रिप्रेजेंट करते हैं वही हम अभी पढ़ने वाले हैं। Before I move to all those, pause the video and note it down. अब हम पढ़ेंगे irrational number in number line. एक नंबर लाइन कैसा होता है? कुछ ऐसा होता है, 0 1 2 3 ऐसे करके बढ़ता जाएगा, इधर माइनस वन माइनस टू माइनस three करके आएगा। इधर भी बिल्कुल सेम केस होगा, 0 1 2 3 और माइनस वन माइनस टू माइनस three. पर यहां पे दिक्कत यह होता है कि कोई भी रूट वाला नंबर नंबर लाइन में नहीं होता, और हमें क्या बोलेगा question, locate root two, locate root three, ऐसा सवाल आएगा। तो उससे पहले इसको प्लॉट करना जानने से पहले तुम्हें एक चीज जानना पड़ेगा मैथ का, पाइथागोरस थ्योरम। क्या बोलते हैं उसको, पता भी होगा तुम्हें, प्रीवियस क्लासेस में, प्रीवियस लेक्चर्स में पढ़े होंगे, नहीं पता तो भी बता देता हूं क्योंकि हम बेसिक से बच्चे को लेके 95% प्लस तक की जर्नी का शेयर कराएंगे। तो एक राइट एंगल Triangle है, ये राइट एंगल Triangle तो पता होगा, एक एंगल जिसका 90 डिग्री होता है, और इसमें एक Triangle का हाइट होता है, एक उसका नीचे वाला पोर्शन होता है जिसको बेस बोलते हैं, मतलब नीचे वाला हिस्सा, और इसको बोलते हैं हाइपोटेनियस, या फिर कुछ लोग हाइपो बोलते हैं शॉर्ट में। इसको परपेंडिकुलर बोलते हैं जो हाइट होता है, तो इसको पी लिखते हैं, जो बेस होता है नीचे वाला पार्ट उसको बी लिखते हैं, और ये जो परपेंडिकुलर और बेस को जो कनेक्ट करता है, सबसे बड़ा वाला लाइन बोल सकते हो एक राइट एंगल Triangle का, उसको हाइपोटेनस या फिर एच बोलते हैं। तो पाइथागोरस थ्योरम क्या कहता है कि पी स्क्वायर परपेंडिकुलर का स्क्वायर प्लस बेस का square equals to H square, मतलब हाइपोटेनस का स्क्वायर। ये पाइथागोरस थ्योरम बोलता है और इसका यूज हम यहां पे करने वाले हैं। तो P square plus B square equals to अगर एच स्क्वायर आया तो एच इक्वल्स टू क्या आएगा, whole root of P square plus B square. समझ गए, यही होगा आंसर, क्योंकि यहां से स्क्वायर हट गया तो स्क्वायर रूट लग गया, ऑपोजिट साइड नॉर्मल इक्वेशन लिखा है। यहां तक समझ गए? अगर यहां तक समझ गए तो ये अभी यूं समझ जाओगे। कैसे देखो, तो यहां पे कोई रूट टू नामक पॉइंट नहीं है, पर यहां पे वन एक पॉइंट है। सर वन का क्या करेंगे, हमें रूट टू चाहिए। देखो ये मान लो एक Triangle का क्या है, बेस है, हो गया। अब हम इसका हाइट लेंगे। चलो मैं हाइट कितना, परपेंडिकुलर हाइट मतलब परपेंडिकुलर पी लेते हैं, चलो वन, ये भी वन लेते हैं, जो कि क्या है इसका पी है। क्लियर। अब देखो इसका बेस कितना है, जीरो से वन तक वन है, इसका परपेंडिकुलर वन है, बेस भी वन है, तो इसका हाइपो कितना होगा, P square plus B square का होल रूट, मतलब hypo equals to one square plus one square का होल रूट। वन स्क्वायर कितना होता है वन, और यहां का वन स्क्वायर भी one, one plus one root two. तो यहां पे मैं बोल सकता हूं कि हाइपोटेनस जो होगा इस Triangle का जो एच, ये कितना होगा, रूट टू होगा। तो ये नंबर लाइन पे रूट टू आया कि नहीं आया? आया। वैसे रूट थ्री कैसे निकालेंगे सर? रूट थ्री में आप बताओ सर, रूट टू तो निकाल लिए, रूट टी निकाल, रूट थ्री निकाल के बताओ, तो ये भी निकाल देता हूं। फिर हम लेंगे ये वन को बेस लेंगे, परपेंडिकुलर में फिर से एक वन लेंगे, तो यहां पे भी क्या है, हाइपोटेनस भी वन है, हाइपोटेनस नहीं बेस भी वन है और परपेंडिकुलर भी वन है, तो इसका हाइपोटेनस कितना होगा? अरे सर झुक गए, यहां पे देखो hypotenuse equals to root over of one square plus one square equals to root two आया, आपको रूट थ्री निकालना था, देखो ये रूट टू आ गया। अब मैं क्या करूंगा, ये रूट टू को बेस बनाओ, ये रूट टू को अभी बेस बता दो, ये सर ये हाइपो था, हाँ अभी इसको रूट टू को बेस बनाओ, फिर से और एक Triangle ड्रॉ करेंगे, तो इसका हाइट कैसा होगा, इससे 90 डिग्री, मतलब कुछ ऐसा दिखेगा, ये 90 डिग्री होगा ये एंगल, और इसको भी फिर वन ले जाना, क्या परपेंडिकुलर। तो अब देखो कि बेस कितना है, रूट टू है, और हाइट कितना है, वन है, तो इसका हाइपो कितना निकलेगा, ये निकलेगा root over of root two square plus one का square equals to root two का स्क्वायर कितना होता है, टू होता है, वन का स्क्वायर वन होता है, टू प्लस वन थ्री होता है, तो रूट ओवर ऑफ थ्री, तो ये कितना निकला, रूट थ्री निकला, निकल गया, रूट थ्री प्लॉट कर दिया, रूट टू प्लॉट कर दिया, वैसा कोई भी नंबर आए अब तुम प्लॉट कर सकते हो। आसान है, बेहद ही आसान है, हलवा सवाल है, एग्जाम में आएगा तो फोड़ के आ जाना। इस बार तो शॉर्ट क्वेश्चन पूछेगा बस, शायद इससे क्या ही पूछ सकता है कि जो लोकेशन है क्या वो सही है या फिर क्या हो, तो उतना डिफिकल्ट होने वाला नहीं है, पर जान के रखो शॉर्ट क्वेश्चन में आ गया कहीं तो। तो before I move to the next topic, pause the video and note it down.
तो नेक्स्ट टॉपिक क्या आता है, real number and their decimal expansion. तो कोई भी रियल नंबर को, वो चाहे रैशनल हो इरेशनल हो, उसके क्या करेंगे, डेसिमल में लिखेंगे। डेसिमल पता है, दशमलव जो होता है वही है डेसिमल। तो एक एक करके देखेंगे। पहला कौन सा देखेंगे, थ्री बाई टू। तो थ्री बाई टू को हम कैसे डेसिमल में लिख सकते हैं, तो यहां पे थ्री रख देंगे और इसको टू से डिवाइड करेंगे। तो देखो हमें यहां पे कितना मिल रहा है, टू वन जा टू, तो कितना मिला, वन रिमाइंडर मिला। अब यहां पे अगर हम एक डेसिमल दे देंगे, एक डेसिमल पॉइंट दे देंगे, तो यहां पे एक जीरो जुड़ जाता है, तुम्हें पता होगा, जिसको दशमलव पद्धति भी बोलते हैं। तो यहां पे कितना आ गया, टेन आ गया, टू फाइव जा टेन और रिमाइंडर जीरो हो गया। यहां पे कितना हुआ रिमाइंडर, जीरो हो गया। पर कुछ जगह आएंगे जहां पे जीरो नहीं भी होगा, उसको क्या बोलते हैं पहले देखते हैं। पहले यहां पे देखो कि थ्री बाय टू को डेसिमल में अगर रिप्रेजेंट कर रहे हैं तो ये कितना होगा, वन पॉइंट फाइव होगा। समझ गए। अब देखते हैं टेन बाय थ्री का, तो टेन डिवाइडेड बाय थ्री, तो अगर थ्री में डिवाइड करूं तो थ्री थ्री जा नाइन, फिर आया वन, फिर दिया पॉइंट, थ्री थ्री जा ये फिर से नाइन जाएगा, फिर से आया वन, थ्री थ्री जा ये जीरो आएगा, ये यहाँ पे फिर से नाइन आएगा, फिर वन बचेगा, फिर यहाँ पे अगर एक जीरो आ गया, फिर थ्री थ्री जा, तो ऐसा नाइन आता रहेगा, ऐसे वन रिमाइंडर बचता जाएगा, यहां पे कभी भी रिमाइंडर जीरो नहीं होगा। तो यहां पे ये three point three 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 ऐसे चलता जाएगा। तो इसको हम कैसे लिखते हैं, पेपर तो खत्म हो जाएगा उतना थ्री अगर लिखने बैठेंगे, तो इसको लिख देते हैं थ्री पॉइंट थ्री के ऊपर एक बार लगा देते हैं। बार का मतलब क्या है, थ्री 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 करके ये रिपीट होता जाएगा। तो देखें कि हमने दो तरह का डेसिमल एक्सपेंशन देखा कि एक में जीरो आ रहा है रिमाइंडर, पर एक में नहीं आ रहा है। और एक टाइप है जिसमें रिमाइंडर भी जीरो नहीं आएगा और थ्री पॉइंट थ्री थ्री भी ना बड़ा बड़ा बनेगा। कैसे बनेगा देखो, जैसे आ गया सेवन बाय वन, वन, तो वन बाय सेवन आ गया। वन बाय सेवन मतलब ये वन इधर रहेगा, सेवन इधर रहेगा। तो इस यहां पे देखो हम क्या लेंगे, पहले इधर ले लेते हैं, तो इधर ऊपर ले लेते हैं ताकि हम ज्यादा नंबर ले पाए। ऊपर हम लिखेंगे जितना क्वेश्चन होगा। तो पहले तो जीरो पॉइंट दे देंगे क्योंकि वन से सेवन, सेवन से वन डिवाइड नहीं हो सकते, यहां पे जीरो हो गया, टेन हो गया। अब सेवन वन जा सेवन, कितना बचा थ्री। अब यहां पे फिर से एक जीरो लगाना पड़ेगा, सेवन फोर जा ट्वेंटी एट, फिर टू बचा, फिर टू बचा, फिर से यहां पे जीरो लगाएंगे तो सेवन टू जा फोर्टीन, फिर सिक्स बचा, सिक्स बचेगा तो कितने में जाएगा, सेवन सेवन जा नहीं, सेवन एट जा में जाएगा, फिफ्टी सिक्स।
फिफ्टी सिक्स, फिर फोर बचा, फिर सेवन फाइव जा जाएगा, मतलब सेवन फाइव जा थर्टी फाइव, फिर से कितना आया, फाइव आया। इधर कहीं पे एक फाइव आया था, नहीं आया था, फिर और जाएगा, तो इसमें थोड़ा बड़ा नंबर जाता है, जैसे कितना जाएगा वन फोर टू एट फाइव, और फिफ्टी में लूंगा तो सेवन सेवन जा चला जाएगा, कितना जाएगा, फिर से सेवन सेवन जा चला जाएगा, फिफ्टी में फोर्टी नाइन चला जाएगा, और कितना वन रहा, वन कहां पे था, इधर था, तो फिर से one four two eight five seven, one four two eight five seven, one four, ये पूरा पांच आंकड़े से छह आंकड़े रिपीट होते चले जाएंगे। तो यहां पे पूरे छह आंकड़ों के ऊपर बार लगा देना, समझ गए। पर कुछ ऐसे नंबर आएंगे जो ये तो छह नंबर के बाद रिपीट हुआ, कोई सात नंबर के बाद होगा, कोई दस के बाद, कोई पचास के बाद, लेकिन रिपीट होगा। पर कुछ नंबर ऐसे हैं जैसे रूट टू, इसको जब डेसिमल एक्सपेंशन सर हम कैसे करें, तो हम इसको नहीं, पर जब इसको मैथमेटिशियन या फिर कैलकुलेटर में डाल के देखा जाए, या फिर तुम भी इसको डाल सकते हो, तो आंसर कितना निकलता है पता है, one point four one four two one three five six, one point four one four two, और ऐसे करके चलता जाएगा चलता जाएगा, मतलब कोई भी नंबर रिपीट होने के चांसेस ही नहीं है। मतलब ये नंबर अलग अलग नंबर आते रहेंगे आते रहेंगे। तो इसलिए ये जो टोटल हमने डेसिमल टाइप्स पढ़ा, इनको टाइप्स, बहुत सारे टाइप्स होते हैं इनके। पहला कौन सा होता है, टर्मिनेटिंग। टर्मिनेटिंग मतलब क्या, जिसका रिमाइंडर जीरो हो गया। कौन था इसमें, इसमें था ये वाला जो थ्री बाय टू था, ये जीरो आ गया, खत्म, खेल खत्म, पैसा हजम, मतलब टर्मिनेटिंग हो गया, टर्मिनेटिंग हो गया। पर जो जिनका रिमाइंडर नहीं आया वो क्या हुए, नॉन टर्मिनेटिंग, नॉन टर्मिनेटिंग। और ये जो नॉन टर्मिनेटिंग है ये भी दो टाइप्स के हैं, क्या क्या, तो पहले देखो यहां पे अगर बोलूं तो 3.3 के बाद बार लग गया, यहां पे 0.142857 के बाद बार लगा, लगा बार थोड़ा देर में लगा पर बार लगा, मतलब रिपीट हुआ कुछ टाइम बाद, तो उसको क्या बोलते हैं, नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग बोलते हैं, क्योंकि वो कुछ टाइम बाद रिपीट हो रहा है। पर कुछ नंबर के डेसिमल एक्सपेंशन जैसे ये रूट टू का 1.41421 ऐसे चलता जाएगा चलता जाएगा, कोई रिपीट नहीं होगा कोई भी डिजिट, तो उसको क्या बोलते हैं, नॉन टर्मिनेटिंग। नॉन, ये रिपीटिंग मैंने तुम्हें बताने के लिए लिख दिया है, इसका लिए सही टर्म जो यूज होता है वो होता है रिक्यूरिंग। क्या होता है, रिक्यूरिंग। चलो यहां पे रिक्यूरिंग लिख देता हूं, स्पेशल टर्म लिखेंगे क्योंकि बहुत बच्चे नोट के लिए इसको यूज करते होंगे।
नॉन टर्मिनेटिंग एक रिक्यूरिंग होता है जो कि रिपीट होता है, और एक होता है नॉन रिक्यूरिंग जो रिपीट नहीं होता है। तो यहां पे से सर आप एक बात बोले थे, अगर किसी को याद होगा तो वो पूछ रहा होगा कि हम डेसिमल एक्सपेंशन देख के बता सकते हैं ये रेशनल है या इरेशनल। तो जो डेसिमल टर्मिनेटिंग होता है वो कैसा होता है? रेशनल होता है। और जो डेसिमल नॉन टर्मिनेटिंग पर रिक्यूरिंग होता है वो भी कैसा होता है? रेशनल होता है। पर जो डेसिमल नॉन टर्मिनेटिंग होने के साथ साथ नॉन रिक्यूरिंग होता है, जैसे रूट टू, वो उसे क्या बोलते हैं? इरेशनल। क्या बोलेंगे? इरेशनल। और इसी से तुम फाइंड आउट कर सकते हो जो टर्मिनेटिंग हुआ या फिर नॉन टर्मिनेटिंग भी हुआ तो रिक्यूरिंग हुआ वो रेशनल, जो नॉन टर्मिनेटिंग और नॉन रिक्यूरिंग हुआ मतलब रिपीट भी नहीं हुआ उसको बोलेंगे इरेशनल। फंडा क्लियर है? So before I move to the next topic, pause the video and note it down. तो तुम्हें दो रेशनल नंबर बीच में रेशनल नंबर फाइंड करना तो आता था क्लास एट से, पर दो रेशनल नंबर के बीच एक इरेशनल नंबर अगर फाइंड करने के लिए नाइन्थ क्लास में पूछा जाता है तो तुम्हें क्या करना पड़ेगा ये बताने वाला हूं। सर ये तो थोड़ा डिफिकल्ट होगा, उससे हद आसान क्वेश्चन है। देखो बस थोड़ा काम करना है। क्या काम करना है? Find irrational number between one by seven and two by seven, ये क्वेश्चन देगा। तुम्हें पहले दो नंबर लिखना है, वन बाय सेवन मैंने लिखा, टू बाय सेवन लिखा, इसको डेसिमल में कन्वर्ट कर दो। ये तो आता ही है, जैसे मैंने करके भी दिखाया था वन बाय सेवन कितना निकला था रिजल्ट, zero point one four two eight five seven के ऊपर बार, क्योंकि उसके बाद फिर रिपीट होता रिपीट होता जाएगा। और टू बाय सेवन का भी उतना निकला two eight five seven one four, और ये रिपीट होता रिपीट होता जाएगा। तो हमें दो नंबर मिल गए। और इरेशनल नंबर में तुम्हें एक चीज बताया गया था कि कैसा होता है उसका decimal form, non terminating non recurring. तो टर्मिनेटिंग तो ये भी नहीं है, पर ये रिक्यूरिंग है, मतलब रिपीट हो रहा है। तो हमें ऐसा एक काम करना है कि ये रिपीट ना हो। तो कौन सा काम करना है? इन दोनों के बीच कोई भी नंबर जो रिपीट ना हो वो क्या होगा? इरेशनल नंबर होगा। तो इन दोनों के बीच कोई भी चूज कर लो। तो यहां पे वन है, वहां पे टू है, तो वन और टू के बीच कोई नंबर, तो वन लिखते हैं। यहां पे फोर है, उधर एट है, तो फाइव ले लेते हैं। और दो नंबर लेने के बाद तो ये नंबर जो भी आएगा वन फाइव के बाद, कितने के बाद, जीरो पॉइंट वन फाइव के बाद ये दो नंबर के बीच लेना है, ये जो two eight five seven one four और one four two eight five seven के बीच। चलो one five three फोर वन टू ले लेता हूं, वन सिक्स डिजिट हो गया। तो ये नंबर क्या इन दोनों के बीच आता है? बिल्कुल आता है, क्योंकि ये ये क्या है one lakh forty two thousand eight hundred and fifty seven और वो कितना है two lakh eighty five thousand seven hundred and fourteen और ये तो वन लाख फिफ्टी थाउजेंड है, मतलब ये बोल सकते हो ये एक लाख चालीस हजार, ये दो लाख अस्सी हजार, ये तो डेढ़ लाख है, मतलब उन दोनों के बीच में एक आंकड़ा है। उसके बाद क्या करना है, मनमर्जी नंबर बैठाना है। सर क्या बोल रहे हो? हाँ मनमर्जी, देखो one two three four six eight nine two one zero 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 zero, आठ दस जीरो भी लगा सकते हो, पेपर जितना लंबा हो, फोर। तो यहां पे ये जो डेसिमल एक्सपेंशन, यहां पे क्या कहीं पे रिपीटिंग तुम्हें दिख रहा है? नॉन टर्मिनेटिंग पहले से था, क्या ये रिपीटिंग है? नहीं है। ऐसे करके बाद में थोड़ा तीन चार डॉट लगा देना कि ऐसे करके जाएगा। तो ये क्या हो गया, इरेशनल नंबर हो गया। इरेशनल नंबर क्या, पागलपंती में लिखा हुआ नंबर बोल सकते हो, कुछ भी लिखते जाना। जैसे और एक लिखता हूं zero point one six zero two one two, उसके बाद zero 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 one two three four five nine eight seven six, किसी का मोबाइल नंबर डाल के भी आ सकते हो। बस ये तुम्हें नोट करना है कि कोई भी डिजिट रिपीट नहीं होना चाहिए। जैसे थ्री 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 हो रहा था, यहां पे क्या होता है one four two eight five seven, फिर आएगा one four two eight five seven, फिर one four two eight five seven, ऐसे कोई भी नंबर रिपीट होना नहीं चाहिए। अब बोलोगे सर जीरो चार बार रिपीट हो रहा है, नहीं, इतना तक जितना नंबर आया, फिर से अगर ये वन से one six zero two one two double zero आता तो रिपीटिंग बोला जाता है। एक नंबर रिपीट हो सकता है पर होल कोई भी चीज रिपीट नहीं होना चाहिए, मतलब कुछ भी बस ठोकना है अगर इरेशनल नंबर फाइंड आउट करने के लिए बोले। नेक्स्ट टॉपिक क्या है, नंबर लाइन का फंडा है, और उसमें हमें क्या करना है, उसमें हमें क्या करना है, बहुत आसान सी चीज करनी है और नंबर लाइन में नंबर को, रियल नंबर को रिप्रेजेंट करना है। So before I move to that, pause the video and note it down. हाँ तो देखो अभी हम क्या करेंगे, रिप्रेजेंट करेंगे किनको, रियल नंबर को, कहां पे, नंबर लाइन में। तो एक नॉर्मल नंबर लाइन कुछ ऐसा होता है, zero one two three four और minus one minus two minus three minus four. तो ये होता है एक एक्चुअल नंबर लाइन। तो यहां पे मानो हमें बोला कि टू प्लॉट करो, तो ऐसे टू पे एक डॉट देके हमने सर्कल बना लिया, टू प्लॉट हो गया। अब अगर हमें बोले कि टू नहीं टू पॉइंट टू वन प्लॉट करो, तो टू पॉइंट वन कैसे प्लॉट होगा, तो पहले टू पॉइंट वन किन के बीच आएगा, टू और थ्री के बीच आएगा। तो इसको जूम कर दो। ये जूम करना मैंने एट वाले बच्चों को भी सिखा रखा है, अभी से उनके सिलेबस में नहीं है फिर भी सिखा दिया ताकि उनको आगे कोई परेशानी ना हो। तुमने नहीं सीखा हुआ एट में तो मैं सिखाऊंगा अभी नाइन्थ में। तो देखो टू को जूम कर दिया, टू को थ्री को कैसे, ऐसे एक लाइन खींच देंगे, ऐसे एक, मतलब ये लाइन पूरा बड़ा हो गया। ऐसे मैथ में जूम किया जाता है। और ये एक एरो दे दिए देखो, तो ये बोले कि ये वाले हिस्से को हमने बड़ा कर दिया, पेपर में जूम कर दिया, लेंस में घुमा के करते हैं, फोन स्क्रीन पे अंगूठी फिसला के करते हैं और पेपर में ऐसे करते हैं। तो अभी 2.1 है, तो हमें पता है कि 2.1 2 और 3 के बीच आएगा, तो पहले इसको 10 हिस्से करेंगे, क्योंकि 10 हिस्से में से एक हिस्सा होता है 2.1। 2.1, 2.2, 2.3, 2.4, 2.5, 2.6, 2.7, 2.8, 2.9 और 3.0, ऐसे 10 हिस्से हुए। इसमें से कौन सा हिस्सा चाहिए? 0.1 वाला हिस्सा चाहिए, तो हमें 2.1 भी हमने प्लॉट कर दिया। अब बोला तूने ये भी प्लॉट कर दिया, चल अब मैं तू प्लॉट कर 2.21 प्लॉट कर, चल बता। तो देखो 2.21 कैसे प्लॉट करेंगे, पहले हमें क्या जानना है कि ये किनके बीच आता है इस नंबर लाइन में से। तो हमें पता चल रहा है कि ये 2.2 और 2.3 के बीच आएगा, तो इसको क्या करेंगे, जूम कर देंगे पेपर में, कर दिया। अब फिर से 10 हिस्सा, क्योंकि 2.21 भी 10 हिस्सों में से एक हिस्सा है, तो 2.20, 2.21, 2.22, 2.23, 2.24 करके गया, 10 हिस्से में बट गया। अब कौन सा हिस्सा चाहिए, 21 वाला हिस्सा चाहिए, तो इसको प्लॉट कर दिया। अब बोला ये भी कर दिया, चल अब और एक बड़ा नंबर देता हूं, तो वो क्या दे दिया हमें, बोलता है कि प्लॉट 2.213, तो 2.213 किनके बीच आएगा, 2.21 और 2.22 के बीच आएगा, तो इनको आप जूम कर देंगे और जूम करने के बाद फिर से 10 हिस्से में डिवाइड कर दी। और यहां पे 2.210, 2.211, 2.212, 2.213, 2.214, 2.215, 2.216 ऐसे करके 2.220 तक जाएगा। और यहां पे 2.213 मिल गया। अब बोलता है 2.2134 अगर प्लॉट करें तो यहां पे ऐसे जूम कर देना। सर ऐसा नंबर आए तो प्राण निकल जाए, इसलिए पहले मैथ का पेपर लेंदी हो जाता था, ये नंबर को दे देगा 3 नंबर में, अब बच्चा करता रहेगा पेपर लेंदी। पर इस बार एमसीक्यूज है, पर मैथ का एमसीक्यूज आसान नहीं होता, पर मैं तुम्हारे साथ थ्रू आउट द जर्नी हूं, तो मैं एमसीक्यूज फ्री में प्रोवाइड करूंगा, सारा कुछ कराऊंगा 95% प्लस तक। मैंने रिसोर्सेस भी बता रखा है यार, हमारा एक वीडियो है ना how to score 95% plus, जाओ तुम देख सकते हो हमारे चैनल पे जाके। और कोई भी वीडियो चाहिए चैनल पे जाओ, प्लेलिस्ट में चेक करो, सारे वीडियोस अपलोड हो जाएंगे इस बार टर्म 1 से पहले। टोटल सिलेबस, सिलेबस का भी तो वीडियो हमने दे दिया है CBSE लेटेस्ट अपडेट में। तो ये समझ में आ गया कैसे कोई रियल नंबर को नंबर लाइन में रिप्रेजेंट किया जाता है। हलवा सवाल था, बस थोड़ा काम करना है, मेहनत करना है, मतलब इतने लाइन ड्रॉ करना आसान नहीं होता। अभी लग रहा होगा पर टाइम थोड़ा जाता है, पर इस बार एमसीक्यू टर्म 1 के सिलेबस में ये है तो एमसीक्यू आएगा तो मुझे नहीं लगता ऐसा बोलेगा। एमसीक्यू में कोई एक इमेज दिया होगा, क्या ये सही है या फिर गलत है, ऐसा कोई हलवा वाला सवाल आ सकता है इससे। So before I move to the next topic, pause the video and note it down.
हाँ, तो नेक्स्ट टॉपिक क्या आया है, ऑपरेशन ऑन रियल नंबर। तो रियल नंबर के ऑपरेशन अगर नॉर्मली बताऊं तो रियल नंबर के साथ मल्टीप्लाई करना, डिवाइड करना, ऐड करना, सब्सट्रैक्ट करना, ये सब आते हैं। पर एक दो बातें हमें ज्यादा जाननी पड़ेंगी, कुछ प्रॉपर्टीज हम जानेंगे इनके, तो ये थोड़ा लेंदी भी चल सकता है। तो पहला लाइन मैं पढ़ के तुम्हें बताता हूं, rational numbers are commutative and associative under addition and multiplication. जो रेशनल नंबर होता है, मतलब जो रेशनल नंबर है पी बाई क्यू के फॉर्म में जिसको लिख सकते हैं, वो कैसा होता है, कम्यूटेटिव होता है। दूसरा एसोसिएटिव होता है, किसमें, एडिशन और मल्टीप्लिकेशन के केस में, समझ गए। और रेशनल नंबर क्लोज्ड भी होता है। ये सब प्रॉपर्टीज थे जब हमने कब पढ़ा था, क्लास एट में पढ़ा था, तो थोड़ा थोड़ा बस रिकॉल करा दे रहा हूं, बुक में दिया है बोल के। तो ये क्लोज्ड भी है, मतलब क्या, अगर हम दो रेशनल नंबर को ऐड कर रहे हैं तो रेशनल नंबर निकलना चाहिए, दो रेशनल नंबर को मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो रेशनल नंबर निकलना चाहिए, दो रेशनल नंबर को सब्सट्रैक्ट कर रहे हैं तो भी रेशनल नंबर निकलना चाहिए, क्या रिजल्ट। और दो रेशनल नंबर को अगर डिवाइड कर रहे हैं तो रेशनल नंबर निकलना चाहिए। पर क्या होता था, रेशनल नंबर क्लोज होता था कहां कहां पे, एडिशन, सब्सट्रैक्शन और मल्टीप्लिकेशन में, पर डिवीजन में नहीं होता था। क्यों, जीरो की वजह से। क्योंकि अगर हम p by Q के फॉर्मेट में कोई भी नंबर मान लो x divided by अगर जीरो लिखते हैं तो आंसर कितना निकलता है, इन्फिनाइट या फिर not defined निकलता है। इसलिए यहां पे लिख दिया हूं एक्सेप्ट जीरो, जीरो को छोड़ के बाकी सब रेशनल नंबर को डिवाइड करने पर भी आंसर एक रेशनल नंबर मिलता है। तो ये तुम्हें जानना था। इस वाले यूनिट से क्वेश्चन कैसा पूछा जाएगा, तो क्वेश्चन पूछेगा चेक करो क्या सेवन रूट फाइव कोई भी नंबर दे देगा दो तीन कि ये इरेशनल है या फिर रेशनल है। मैंने यहां पे इरेशनल लिख के क्या किया है, क्वेश्चन मार्क लगा दिया है। तो मैं तुम्हें एक बात बता देता हूं कि तुम्हें यह तो पता है कि मान लो तुम्हें नहीं पता कि root five, root five, root two ये क्या है, रेशनल है या फिर इरेशनल है, पर इतना पता है कि ये जो सेवन है, ये जो ट्वेंटी वन है, ये सारे नंबर रेशनल है। और हमें पता है कि कोई रेशनल नंबर को और एक रेशनल नंबर के साथ ऐड करो, सब्सट्रैक्ट करो, मल्टीप्लाई करो, डिवाइड करो, जीरो को छोड़ के अगर किसी के साथ ये सब करते हैं तो रिजल्ट कैसा आना चाहिए, एक रेशनल नंबर आना चाहिए। तो पहले तुम्हें मैं एक बात बता देता हूं, टेन के अंदर जितने भी रूट वैल्यू हैं उनको थोड़ा रट दो क्योंकि इसको निकालना मुश्किल है। रूट फाइव का वैल्यू कितना हो रहा है, two point two three six, continue करता जाएगा, ये non recurring, non terminating, non recurring, और रूट टू का वैल्यू one point four one four two ऐसे निकलता जाएगा। आप क्या करेंगे, सेवन रूट फाइव मतलब क्या, seven into two point two three six dot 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 dot. तो इसका रिजल्ट निकालो और मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ। तो रिजल्ट कितना निकलेगा, fifteen point six five two. कितना निकलेगा, fifteen point six five two, और ये भी ऐसे नॉन रिकरिंग चलता जाएगा चलता जाएगा। अब देखेंगे seven divided by root five, तो इसका रिजल्ट भी कितना निकलेगा? तो इसका रिजल्ट भी वही नॉन टर्मिनेटिंग नॉन रिकरिंग निकलेगा, जो कि three point one three zero four, three point one three zero four ऐसे रिपीट होता जाएगा। और root two plus twenty one, root two plus twenty one भी क्या निकलेगा? देखो यहां पे रूट टू का वैल्यू कितना दिया है 1.4142, तो 21 ऐड हो जाएगा तो 22.4142, 4142, और ये भी नॉन टर्मिनेटिंग नॉन रिकरिंग है। तो यहां से पता चला कि जो भी decimal number non terminating non recurring होता है वो क्या होता है? इरेशनल नंबर होता है। और यहां पे हमने पढ़ा था कि अगर कोई रेशनल नंबर को और एक किसी रेशनल नंबर के साथ एक्सेप्ट जीरो, जीरो को छोड़ के ऐड करते हैं, सब्सट्रैक्ट करते हैं, मल्टीप्लाई करते हैं, डिवाइड करते हैं, तो आंसर रेशनल नंबर आता है। पर यहां पे तीनों ही केसेस में आंसर कैसा है? इरेशनल है। तो ये तीनों नंबर कैसे हैं? इरेशनल है। समझ गए? अब हम देखेंगे कि इरेशनल नंबर को ऐड कैसे करते हैं, सब्सट्रैक्ट कैसे करते हैं, मल्टीप्लाई कैसे करते हैं, डिवाइड कैसे करते हैं, सब देखेंगे। Before that pause the video and note it down. तो अभी हम क्या देखेंगे, दो इरेशनल नंबर को ऐड करेंगे और मल्टीप्लाई करेंगे। तो एडिशन का देखो, किन दोनों को ऐड करेंगे, two root two plus five root three. Sir ये ऐड करेंगे इनको? नहीं, ये एक नंबर है और दूसरा है and root two minus three root three. तो इन दोनों नंबर को ऐड करना है, एक को ऐड करके मत लिख देना, आंसर रॉन्ग हो जाएगा। इसको और इसको ऐड करना है। ऐसा क्वेश्चन आएगा एग्जाम में, एमसीक्यू में चार ऑप्शन दे देगा, नंबर बड़ा है ऑप्शन चार दे देगा तो हो गया एमसीक्यू। तुम्हें क्या लगता है बस एक मार्क का एमसीक्यू आ सकता है? मैथ का एमसीक्यू दिल मतलब पूरा रुला देता है। क्यों? क्योंकि इस ट्रिक की वजह से दो तीन मार्क का क्वेश्चन वन मार्क में आ जाता है। तो चलो करते हैं, तुम्हारा भैया तुम्हारे साथ है, सब कुछ पढ़ाएगा, आसानी से कराएगा, सारे ज्ञान देगा, तो क्यों चिंता की बात है। तो two root two plus five root three plus कितना होगा, रूट टू, ये रूट टू हो गया, और यहां पे प्लस था, देखो यहां पे ब्रैकेट दे देता हूं क्योंकि ये एक अलग नंबर है, थ्री रूट थ्री। तो तुम्हें पता है कि अगर हम इस ब्रैकेट को ओपन करेंगे तो यहां पे प्लस रहेगा और यहां पे माइनस का माइनस रहेगा, क्योंकि प्लस माइनस माइनस होता है। अगर यहां पे प्लस होता, प्लस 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 होता, पर यहां पे माइनस और यहां पे माइनस होता तो प्लस हो जाता, पता है ना, plus plus plus, plus minus minus, minus plus minus, minus minus plus, simple फंडा है ये, नहीं पता तो यहां पे देख लो।
अब क्या करना है तुम्हें कि जहां पे ये रूट के अंदर वाला नंबर कॉमन है उनको पास पास लिखो, जैसे two root two plus root two और क्या five root two five root three minus three root three, तो दोनों रूट वाले को पास पास लिखा। तो यहां पे क्या मैं एक चीज लिख सकता हूं कि ये रूट टू के पहले कुछ नहीं है तो वन है, क्योंकि वन इंटू रूट टू भी रूट टू ही होता है। तो अगर हम यहां पे पहले वाले में रूट टू को कॉमन ले लें, मतलब दोनों में रूट टू है बोल के रूट टू को एक जगह लिखें, तो क्या हो जाएगा, यहां पे टू है, यहां पे कुछ नहीं है तो वन है, टू प्लस वन। और क्या होगा, यहां पे देखो माइनस होगा क्योंकि माइनस सिंबल है, यहां पे ऐड नहीं सब्सट्रैक्ट होगा। तो यहां पे अगर रूट थ्रू रूट थ्री को एक जगह लिखूं तो फाइव माइनस थ्री, तो अगर आंसर निकालूं तो कितना आएगा, सिंपल है, three root two plus three root two plus two root three, तो ये आ गया आंसर। एडिशन समझ गए कैसे करते हैं इरेशनल नंबर का। ऐसा आएगा तो एग्जाम में फोड़ दोगे, एग्जाम में आएगा तो बिल्कुल फोड़ देंगे सर, आपके भाई हैं, आपसे पढ़ते हैं, मैथ में नहीं फोड़ा तो और किसने फोड़ेंगे। अब देखो मल्टीप्लीकेशन दो नंबर का, तो मल्टीप्लीकेशन में कैसा होता है, वही वाला चीज, कौन सा वाला चीज, यहां पे थोड़ा कॉमन मत लेना मल्टीप्लीकेशन में, वही चीज करना है पर कॉमन नहीं लेना है। सर क्या बता रहे हो, वही वाला चीज कैसे हुआ, चलो दिखाता हूं। Six root five into two root five, तो एडिशन में क्या करते थे, रूट फाइव को कॉमन लेके सिक्स इंटू टू कर देते थे, तो सिक्स इंटू टू करो पहले, और क्या करना है, into root five into root five भी कर देना, क्योंकि दोनों जगह पे रूट फाइव है। वहां पे बस एक रूट फाइव रखते थे क्योंकि root five plus root five यहां पे कॉमन ले जाते थे, पर यहां पे दोनों को इंटू करेंगे तो क्या होगा, six into two twelve into root five into root five five, तो आंसर निकल जाएगा sixty. Next we will move to division. Subtraction आएगा तो बिल्कुल सेम फंडा है, देखो यहां पे ऐड किया, सब्सट्रैक्ट कैसे करते हैं ये भी बता दिया है। तो एडिशन सब्सट्रैक्शन कवर हो गया, मल्टीप्लीकेशन कवर हो गया। अब क्या देखेंगे, डिवीजन देखेंगे। So before I move to division, pause the video and note it down. अब देखो डिवीजन देखते हैं और कुछ प्रॉपर्टी आखिर में बता दूंगा, इस पे अभी नजर मत डालो, क्वेश्चन पे डालो। Divide eight root fifteen by two root three, तो ये हमें क्या बोल रहा है ये करने के लिए, देखो एट रूट फिफ्टीन ऊपर लिखना है और उसको किससे डिवाइड करना है, टू रूट थ्री से। तो पहले यहां पे देखो ये रूट फिफ्टीन है, ये रूट थ्री है, तो रूट थ्री कैसे करके यहां से निकालना है, सर ऐसे कैसे निकाल देंगे, देखो कैसे निकाल देंगे। तो एट रूट फिफ्टीन क्या है, एट इंटू रूट फिफ्टीन है, तो रूट फिफ्टीन के अंदर क्या लिख सकते हैं हम, फाइव इंटू थ्री, अब समझ में आ गया होगा बहुत बच्चों को कैसे मैं रूट थ्री लेके आऊंगा। तो टू रूट थ्री नीचे का नीचे आया। अब मैं ये लिख सकता हूं आसानी से eight root five into root three divided by two root three. तो तुम्हें पता है जब दो सेम नंबर ऊपर नीचे होते हैं तो रूट थ्री से रूट थ्री मर जाएगा और टू फोर जा एट, मतलब कितना बचेगा फोर रूट फाइव। तो ऐसे होता है डिवीजन। अब तक हमने जो भी देखा, एडिशन देखा, मल्टीप्लिकेशन देखा, सब्सट्रैक्शन देखा, डिवीजन देखा, इसमें से हमने ये तीन चीजें सीखा है। नहीं सीखा होगा तो इसलिए याद दिलाने के लिए ये लाइन में लिखा है बुक में, the sum difference of a rational और इरेशनल नंबर is rational. तो हमने देखा पहले हम एक रेशनल एक इरेशनल नंबर को ऐड कर रहे थे, एक रेशनल या फिर एक इरेशनल नंबर को एक दूसरे से सब्सट्रैक्ट करना, डिफरेंस निकालना। सम मतलब क्या, एडिशन, डिफरेंस मतलब सब्सट्रैक्शन। तुम एक रेशनल एक इरेशनल नंबर को या सम करो या फिर डिफरेंस करो तो रिजल्ट हमेशा क्या आएगा, एक इरेशनल नंबर आएगा। जो नंबर निकलेगा रिजल्ट में वो इरेशनल होगा। और प्रोडक्ट, प्रोडक्ट मतलब क्या, अगर दो नंबर को मल्टीप्लाई करते हैं, जैसे फाइव इंटू थ्री फिफ्टीन, वो प्रोडक्ट है मल्टीप्लीकेशन का। और क्वेश्चन, क्वेश्चन मतलब होता है डिवीजन करने के बाद जो रिजल्ट निकला, मतलब eight root fifteen divided by two root three का क्वेश्चन कौन सा होगा, ये फोर रूट फाइव होगा। मतलब डिवीजन का जो रिजल्ट निकलता है उसको बोलते हैं क्वेश्चन। तो एक प्रोडक्ट मल्टीप्लीकेशन या फिर डिवीजन करने में जो रिजल्ट आता है और पे irrational and non zero rational number, एक इरेशनल नंबर और एक रेशनल नंबर, जीरो को छोड़ के, क्योंकि जीरो खेल बिगाड़ देता है सब, तो जीरो को छोड़ देना, क्योंकि जीरो से कोई भी नंबर अगर मल्टीप्लाई या फिर मल्टीप्लाई करते हैं तो क्या होता है आंसर, जीरो निकलता है जो कि रेशनल हो जाता है। और अगर जीरो से किसी को डिवाइड करते हैं तो वो इरेशनल निकल, मतलब नॉट डिफाइंड निकल जाता है, इन्फिनाइट जिसको बोलते हैं। तो इरेशनल नंबर और एक रेशनल नंबर जीरो को छोड़ के उनका प्रोडक्ट या फिर क्वेश्चन, मतलब मल्टीप्लाई करने पर या फिर डिवीजन करने पर जो रिजल्ट देता है वो इरेशनल होता है। कैसा होता है, इरेशनल होता है। If we add, subtract, multiply और डिवाइड, और लास्ट में एक लाइन बोला है कि अगर हमको ऐड करेंगे, सब्सट्रैक्ट करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे, डिवीजन करेंगे दो इरेशनल नंबर का, अब तक क्या था, एक रेशनल एक इरेशनल, अब क्या दोनों ही अगर इरेशनल नंबर होंगे तो इन चारों ही केस में रिजल्ट इरेशनल होगा। अगर बोल रहे हो तो गलत हो, इरेशनल भी हो सकता है, रेशनल भी हो सकता है, इरेशनल भी हो सकता है, मतलब दोनों रिजल्ट आ सकते हैं। पर अगर एक रेशनल और एक इरेशनल है तो रिजल्ट हमेशा इरेशनल आ रहा है, एक्सेप्ट जीरो। तो समझ गए कुछ प्रॉपर्टीज था। नेक्स्ट वी विल मूव, किसको पढ़ेंगे, तुमने ये रूट टू को रिप्रेजेंट करना मैंने सिखा दिया, रूट थ्री को करना सिखा दिया, रूट फोर को करना, ऐसे नंबर को करना सिखा दिया, पर रूट फोर क्या टू होता है तो सीधा पूरा लिख सकते हो डायरेक्टली, समझ गए। ये करना मैंने सिखा दिया, पर अगर किसी नंबर, जैसे मान लो रूट 2.1, रूट 3.8, ऐसे नंबर को कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, ये तो और कॉम्प्लेक्स कर दिया सर आपने, वो सिखाने वाला हूं बहुत आसान तरीके से। बहुत से यूट्यूब में बंदे हैं जिन्होंने छोड़ छोड़ के भागा है इसको, गलत बात कर रहे हैं, तुम्हारे साथ धोखेधड़ी कर रहे हैं, वीडियो छोटा कर रहे हैं और तुम्हें पढ़ा नहीं रहे हैं, पर तुम्हारा भाई कुछ नहीं छोड़ेगा, तुम्हारा भाई सब कुछ पढ़ाएगा जो जरूरी है टर्म वन के सिलेबस के लिए। इवन if MCQs भी फ्री में प्रोवाइड करेगा, क्योंकि मैं उनकी तरह लाइक शेयर सब्सक्राइब बोलने के लिए नहीं आता, पर जो हमसे जुड़े रहना चाहते हैं, ये क्वालिटी कंटेंट को जो बेस्ट कंटेंट है उसको लेना चाहते हैं, वो हमसे वैसे ही जुड़ जाते हैं। और मेरा मोटिव कुछ ऐसा है कि पूरे इंडिया को मुझे फ्री एजुकेशन देना है, मैं उसके लिए काम करता हूं, दिन रात मेहनत करता हूं, तो तुम तरह साथ धोखाधड़ी तो कभी नहीं करूंगा, उल्टा एग्जाम खत्म होने तक तुम्हारे साथ, तुम्हारे जर्नी में साथ दूंगा। तो ये पढ़ने से पहले इसको पॉज करके वीडियो को नोट कर लो। हाँ, तो आपने नॉर्मल रूट वाले नंबर को रिप्रेजेंट करना सीख लिया। ऐसे नंबर को कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, जैसे रूट 3.8 को ग्राफ में या फिर ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन नहीं, जियोमेट्रिकल रिप्रेजेंटेशन बोलते हैं टर्म में बोला जाए तो। ये बहुत से चैनल वाले छोड़ दिए हैं, पर तुम्हारा भाई सारा कुछ पढ़ाता है, तुमसे धोखाधड़ी नहीं करता है। बाकी लोगों को अपने से मतलब है, उनको क्या मतलब है, पर तुम्हारा भाई तुम्हारे 95% प्लस के लिए हमेशा लड़ाई करेगा, ये जान लेना। तो ये देखो 3.8 को कैसे रिप्रेजेंट करती है, तो इसका थोड़ा अलग उपाय होता है। पहले एक लाइन ड्रॉ करना है, कितना, जितना अमाउंट हो उसने यूनिट का, तुम सीएम में ले सकते हो या फिर मीटर में ले सकते हो, पेपर में सीएम में लेना अच्छा होता है, मतलब कम जगह में हो जाएगा। तो मैंने व्हाइट बोर्ड के हिसाब से 3.8 लिया है, तो ए बी जो है ये 3.8 है। मान लो कोई भी यूनिट में, सेंटीमीटर हो, मीटर हो, किलोमीटर हो, उतना पेपर नहीं मिलेगा, वरना किलोमीटर लेने से भी कोई दिक्कत नहीं है। तो तुम पेपर में क्या लेना, सेंटीमीटर लेना। तो मान लो मैंने ये 3.8 सेंटीमीटर का लिया है लाइन, क्योंकि मुझे रूट 3.8 निकालना है, तो ये भी हो गया। उसके बाद और एक सीएम बढ़ा दो, क्यों, हमने सोचा बढ़ा देते हैं, बेचारा छोटा छोटा दिख रहा है, थोड़ा बढ़ा देते हैं, तो वन सीएम बढ़ा दिया, मतलब ये स्टेप है इसको दिखाने का, वन सीएम बढ़ा दिए। अब जो एबी लाइन था, आप सी के तरफ और एक सीएम बढ़ गया तो कितना हुआ, एसी एक लाइन बन गया। अब तुम्हें क्या करना है, इसका सेंटर पॉइंट निकालना है। अगर ए बी 3.8 है और बी सी 1 है तो ए सी कितना होगा, 3.8 प्लस 1 तो 4.8 होगा। तो अगर इसका सेंटर निकालेंगे किसका, ए सी का, तो कितना निकलेगा, 4.8 डिवाइडेड बाय 2 इक्वल्स टू 2.4। ये इसके सेंटर पॉइंट, मतलब इधर से 2.4 कहीं इधर इसका सेंटर निकलने वाला है।
इधर जैसे इसका निकला है वैसे यहां कहीं पे एक निकलेगा इसका सेंटर, मान लो उसको ओ पॉइंट दे देते हैं। तो इतना बन गया, क्लियर हो गए। यहां पे कितने हैं, अब यही लाइन को यहां पे मैंने रख दिया है, ये देखो बिल्कुल वही लाइन है। इसमें कुछ सर यहां पे कुछ करामती आपने करा है, वो कैसे करा है अभी बता रहा हूं। तो ये लाइन कैसे एसी बना समझ गए आप। ये लाइन को थोड़ा बड़ा करके रखो, जितना भी बढ़ा सकते हो या फिर बाद में भी बड़ा कर सकते हो। अब क्या करना है, ये ओ पॉइंट पे तुम्हारे जो राउंडर या फिर कंपास जो भी बोलते हो तुम, उसके पॉइंटर को रखना और यहां से ऐसे राउंडर यहां पे एक तरफ रहा और दूसरे तरफ ऐसे पेन लगा के इसको इस सेंटर से ए में एक पॉइंट को लगा के पूरा एक हेमी सर्कल बना देना। क्या एक सेमी सर्कल बना देना। यहां पे पॉइंटर होगा, यहां पे पेन का निप होगा या फिर पेंसिल का, और एक सेमी सर्कल बन गया। तो इस वाला एंड ए पे रहेगा, दूसरा वाला एंड सी पे रहेगा, क्योंकि ये मिड पॉइंट एसी का है। बन गया सेमी सर्कल। अब ये बी वाले पॉइंट से, ये जो बी वाला पॉइंट था इससे ऊपर की तरफ सर्किल पे अगर एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर देंगे परपेंडिकुलर, तो ये जो लाइन होगा ये किसको रिप्रेजेंट करेगा पता है, 3.8 रूट को, रूट 3.8 को रिप्रेजेंट करेगा। अब बोले मैथमेटिशियन ये ऊपर थोड़ा रह रहा है और हमें हजम नहीं हो रहा है, इसको हम नीचे लाना चाहते हैं, तो उसके लिए ये क्या किए, और एक बार कंपास लिए, पॉइंटर को बी पे रखे, एक पेन के निप को यहां पे रखे, ये जहां पे सर्किल को टच कर रहा था ये लाइन, और फिर से एक ऐसा बना दिया आर्क लिए, एक आर्क ऐसे लिए। तो ये जहां पे मीट करेगा, इस सी को जब एक्सटेंड करेंगे ये जहां पे मीट करेगा उस वाले पॉइंट को हमने पी नाम दिया, जो कि रिप्रेजेंट करेगा रूट थ्री बाई एट को। समझ गए कैसे पॉइंट वाले चीज को रिप्रेजेंट करना है। पहले उतने सीएम का एक लाइन लेना है जिसका रूट हो, उसके बाद वन सीएम एक्सटेंड करना है, फिर वो टोटल लाइन का एक पॉइंट लेना है मिड पॉइंट, उसमें से एक सेमी सर्कल बनाना है जिसका एक पॉइंट ए में हो, दूसरा पॉइंट सी में हो, और बी से उस वाले सेमी सर्कल की जिस भी पॉइंट को टच हो रहा है टच कर देना है एक स्ट्रेट लाइन में, जो कि यहां पे 90 डिग्री फॉर्म करे, और यहां पे पॉइंटर रखे, कहां पे, बी पॉइंट पे, ऐसे इतना बड़ा आर्क लेके एक फिर से आर्क ले जाएं जिससे ये एक लाइन पे इंटरसेक्ट करेगा, उस वाले पॉइंट को कुछ भी नाम दे देंगे जो किसको रिप्रेजेंट करेगा, रूट 3.8 को या फिर रूट 2.2 जो भी तुम्हें दिया होगा उसको रिप्रेजेंट करेगा। समझ गए? आसान चीज था, उनको खुद को बहुत लोगों को समझ में नहीं आता, या फिर अगर कोई कंफ्यूजन हो रहा है तो और एक बार देख लो पीछे जाके ये वीडियो को। ये वीडियो कंप्लीट सोल्यूशन है, इतना लाइन बाय लाइन इतने अच्छे से इतने डिटेल में शायद ही तुम्हें कहीं कोई पढ़ा पाए। तो before I move to the next topic, pause the video and note it down. खुद भी कर सकते हो, तुम्हारा Geometry बॉक्स लेके ट्राई करो।
अब हम क्या देखेंगे, कुछ प्रॉपर्टीज देखेंगे किनके, ये इरेशनल वाले नंबर्स के, जिसको तुम यूज करके कोई सिंप्लीफिकेशन कर सकते हो। जैसे फॉर्मूला होता है ए प्लस बी का whole square, A square plus two A B plus B square. क्यों? प्रॉब्लम को आसान बनाने के लिए होता है। वैसे इरेशनल नंबर के सब हलवा है, ये बस कुछ फॉर्मूला के डायरेक्ट एप्लीकेशन है। जैसे root A B equal root A into root B, समझ गए, ये तो मैं पहले ही बता चुका हूं एक एग्जाम्पल में, गौर से देखे होगे इस वीडियो को। तो root A by root B, तो रूट ए बाय बी, तो ये तो कॉमन सी बात है, ये हमने किया था जब मैं रूट फिफ्टीन को root five into root three लिख रहा था, तभी मैंने ये फॉर्मूला का यूज कर डाला था। अब देखते हैं कि root A plus root B into root A minus root B equal to A minus B. यहां पे बहुत बच्चे चौंक जाते हैं, खुद टीचर भी बहुत बार चौंक जाते हैं, मुझे नहीं पता क्यों, क्योंकि थोड़ा गौर से अगर देखेंगे तो यहां पे एक फॉर्मूला का डायरेक्ट एप्लीकेशन है, वो क्या है, A plus B into A minus B. तो इसका फॉर्मूला क्या होता था, A square minus B square, और यहां पे बिल्कुल वही किया गया है। अगर ए रूट ए है और बी रूट बी है तो यहां पे A square minus B square की जगह रूट ए का स्क्वायर माइनस रूट बी का स्क्वायर होगा। तो रूट ए का स्क्वायर क्या है, ए है, और रूट बी का स्क्वायर क्या है, बी है, तो ए माइनस बी निकला है। बहुत ही आसान था, समझ गए होंगे, टैलेंटेड बच्चे हैं हमारे, समझ ही गए होंगे। तो fourth number formula A plus root B into A minus root B, बिल्कुल यही फॉर्मूला का डायरेक्ट एप्लीकेशन है स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर वाला। यहां पे देखो ए के जगह पे ए है, बी के जगह पे रूट बी है, तो आंसर में क्या निकलेगा, A square minus B square, मतलब ए के जगह ए ही है तो ए स्क्वायर हो जाएगा, पर बी के जगह रूट बी था तो रूट बी का स्क्वायर सिर्फ बी होगा। समझ गए। अब यहां पे दिया है देखो root A plus root B into root C plus root D. Sir यहां पे ये फॉर्मूला कॉम्प्लेक्स लग रहा है, ये भी नहीं है, सिंपल डिवीजन है। कैसे, एक एक करके, सिंपल डिवीजन नहीं, सिंपल मल्टीप्लीकेशन है, ये भी कुछ खास नहीं है। सिंपल मल्टीप्लीकेशन कैसे होता है, एक एक करके मल्टीप्लाई करते हैं। कैसे, जैसे पहले ए को लेंगे, इस दोनों के साथ मल्टीप्लाई करेंगे, तो root A into root C root A C लिख दिए, प्लस, क्योंकि यहां पे प्लस है, फिर root A into root D root A D लिख दिए, फिर क्या ए का खत्म हो गया दोनों के साथ मल्टीप्लीकेशन, अब लेंगे रूट बी को, तो प्लस देंगे क्योंकि रूट बी से पहले भी प्लस है, तो root B into root C root B C, फिर डी से पहले क्या है, प्लस है, तो फिर से प्लस एक बैठा दो, root B into root D root B D, निकल गया। सिंपल मल्टीप्लीकेशन को फॉर्मूला बोल के लिख दिया है, बुक वाला लिख रहा है, तुम मत चौंको, सब आसान फॉर्मूला थे अब तक। लास्ट वाला भी आसान है, ए प्लस बी का होल स्क्वायर, ये तो पढ़े होगे, ये नहीं पता तो मैथ का क्या पता, नहीं पता तो भी अभी जान लो। A square plus two A B plus B square, या फिर बहुत लोग बोलते हैं A square plus B square plus two A B, same चीज है। ए प्लस बी का होल स्क्वायर का फॉर्मूला। वैसे root A plus root B के होल स्क्वायर का फॉर्मूला क्या होगा? Root A square plus two root A root B plus root B square. तो रूट ए स्क्वायर क्या है? ए है, plus two root A root B को रूट ए बी लिख सकते हैं, क्योंकि यहां पे ही हमें पता चल गया था, देखो root A root B root A B, तो ये पुट कर दिए हैं, प्लस रूट बी का स्क्वायर बी। क्लियर फॉर्मूला खल्लास। Next we will move to rationalisation of denominator. ये एमसीक्यू में आ सकता है मुझे जो लग रहा है, इसमें थोड़ा एमसीक्यू का इंपॉर्टेंस आएगा जब हम नेक्स्ट टॉपिक की ओर बढ़ेंगे। Before I move to all those, pause the video and note it down. अब मैं क्या बताऊंगा तुम्हें, रैशनलाइज द डिनोमिनेटर। तो ऐसा क्वेश्चन आता है, क्वेश्चन ऐसा क्यों लिखा होगा और बोलेगा रैशनलाइज द डिनोमिनेटर. अभी दो सवाल करा के पूरा खल्लास कर दूंगा कंसेप्ट को। डिनोमिनेटर, तो पहला तो एक फ्रैक्शन में डिनोमिनेटर कौन सा होता है, नीचे वाला कि ऊपर वाला? जैसे गेट देखते ही पुल या पुश क्या करना है, एक इंसान थोड़ी देर के लिए वेट करता है, मीम भी तो ट्रेंडिंग पे चल रहा था। वैसे बहुत बच्चों का कंफ्यूजन मैं आज तक समझ नहीं पाया, उनको मैं जब न्यूमरेटर या फिर डिनोमिनेटर बोलता हूं, बहुत से जो मेरे भाई लोग हैं या फिर जो भी हैं जिनको भी पूछता हूं वो बोलते हैं भैया ऊपर वाला कि नीचे वाला। तो ऊपर वाला न्यूमरेटर होता है और नीचे वाला डिनोमिनेटर होता है। समझ गए? अब चलो देखते हैं क्या देखेंगे। ये टू माइनस लिख देते हैं, एक माइनस वाला लेते हैं क्योंकि प्लस वाला आसान थोड़ा होता है, तो माइनस वाला लेते हैं। यहां पे देखो कि कुछ दिया गया है, दो फ्रैक्शन दिए गए हैं जिनके डिनोमिनेटर को मतलब नीचे वाले पार्ट को हमें रैशनलाइज करना है। मतलब रैशनलाइज मतलब क्या, तुम्हें देखो सीधा सीधा पता चल रहा है कि रूट टू है, इरेशनल नंबर है। इरेशनल नंबर मतलब ये जो डिनोमिनेटर है ये रेशनल नहीं है, तो उसको रेशनल बनाना है। सर ऐसे भी बना सकते हैं, तुम्हारा क्वेश्चन होगा। अब देखो टू माइनस रूट थ्री, तो रूट थ्री भी इरेशनल नंबर है, इसको रैशनलाइज करेंगे। कैसे करेंगे चलो बताता हूं। पहले वन बाय रूट टू लेते हैं, पहले वन बाय रूट टू लेते हैं। तो इसको डिनोमिनेटर को रैशनलाइज करने के लिए तुम खुद बोलो रूट टू में क्या ऐसा मल्टीप्लाई कर दे कि ये रेशनल नंबर निकले। सादा सीधा आंसर है, इंटू रूट टू कर देंगे तो टू निकल जाएगा। हमें पता है कि फ्रैक्शन का वैल्यू चेंज ना हो, इसलिए हम नीचे जो नंबर मल्टीप्लाई कर रहे हैं ऊपर भी वो नंबर मल्टीप्लाई करते हैं, ताकि root two by root two one हो जाएगा और वन मल्टीप्लाई करने पर फ्रैक्शन की वैल्यू चेंज नहीं होती। तो फ्रैक्शन का वैल्यू चेंज ना हो बोल के हम ऊपर वो नंबर मल्टीप्लाई करते हैं जो नीचे किया है, या फिर नीचे वो नंबर मल्टीप्लाई करते हैं जो ऊपर किया है, मतलब सेम नंबर दोनों जगह मल्टीप्लाई करेंगे। तो यहां पे हमें क्या मिलेगा, रूट टू बाय टू।
तो ये निकल गया रेशनलाइज डिनोमिनेटर वाला फ्रैक्शन, और ये root two by two one by root two के इक्वल है। कैसे इक्वल है बता दूं, root two two root two into root two two होता है, तो इसको काट देंगे तो यहां वन हो जाएगा और यहां रूट टू हो जाएगा। समझ गए कैसे रेशनलाइज करते हैं। अब देखते हैं थोड़ा लंबा वाला, मतलब थोड़ा कॉम्प्लेक्स नंबर। कॉम्प्लेक्स तो कुछ भी नहीं है, बच्चे बोलते हैं या फिर स्टूडेंट्स लोग बोलते हैं। तो यहां पे कौन सा नंबर मल्टीप्लाई करूं? अब बहुत से बच्चे बोलेंगे कि सर टू माइनस रूट थ्री में टू माइनस रूट थ्री मल्टीप्लाई कर दो तो टू माइनस रूट थ्री का होल स्क्वायर का फॉर्मूला आ जाएगा। पर मैं बोलता हूं अगर तुम ऐसा सोच रहे हो तो खुद करके देखो, नहीं होगा रेशनलाइज। मैं बोल सकता हूं नहीं होगा रेशनलाइज, क्योंकि a माइनस बी के होल स्क्वायर का फॉर्मूला होता है a square minus two a b plus b square. A square rationalise होगा, बी स्क्वायर रेशनलाइज होगा, रूट थ्री थ्री हो जाएगा, पर जो टू ए बी होगा ना फोर रूट थ्री होगा, वो एक रेशनल नंबर नहीं है, तो डिनोमिनेटर वैसे रेशनल नहीं होगा। सर तो आप क्या करेंगे? तो आप कुछ नहीं करेंगे, सिंपल फॉर्मूला प्रॉपर्टीज एक पढ़ाया था, क्या था वो प्रॉपर्टीज? वो प्रॉपर्टीज बोलता था कि a minus b into a plus b equals to a square minus b square. यहां पे दिख रहा है a माइनस बी दिया है, a प्लस बी मल्टीप्लाई कर दो, a प्लस बी मल्टीप्लाई कर दो। यहां पे कभी भी two minus root three multiply करके स्क्वायर मत करना, नहीं निकलेगा। यहां पे यही मल्टीप्लाई करना है, a square minus b square का फॉर्मूला डालना है। तो अब क्या मिलेगा हमें, two plus root three upon कितना निकलेगा, two square minus root three का स्क्वायर। तो ये हो जाएगा two plus root three into four minus three, four minus three equals to answer निकल जाएगा टू प्लस रूट थ्री, क्योंकि ये नीचे वन हो जाएगा। तो तुम्हें पता चल गया कि अब डिनोमिनेटर में कोई इरेशनल नंबर नहीं है, रेशनलाइज हो गया। कैसे किया देखा, अगर सिंपल वन डिजिट वाला है तो वही मल्टीप्लाई कर दो, क्लियर है। और अगर ऐसा दो वाला है ना, यहां पे मान लो टू प्लस रूट थ्री होता तो भी टू माइनस रूट थ्री मल्टीप्लाई करते, कभी भी प्लस होल स्क्वायर के फॉर्मूला पे मत जाना, a square minus b square में सॉल्व हो जाता है इजीली। समझ गए? तो इसी के साथ ये टॉपिक खत्म होता है बिफोर। तो यहां तक करने के बाद तुम 1.5 तक, 1.1, 1.2, 1.3, 1.4, 1.5 पांचों Exercise यूं खल्लास कर दोगे। सारे नंबर पूरे अच्छे से मैंने एग्जाम्पल के साथ यहां पे बता दिए हैं, वो खुद कर सकते हो Exercise. पर मैं बोलूंगा इस बार टर्म वन वाला फंडा है तो Exercise को डिटेल में जाने की कोई जरूरत नहीं है, जो शॉर्ट क्वेश्चन है कर दो, और जो मैं एमसीक्यू प्रोवाइड करूंगा तुम्हारे अपने चैनल zakas classes पे उसको कर लेना, बन जाएंगे एग्जाम में नंबर। तो before I move to the next topic, pause the video and note it down.
तुमने ऐसा कुछ तो देखा होगा बहुत बार, जब भी तुम मैथ किए होगे बहुत बार देखे होगे ये सब चीजें। इसमें ट्रिक लगता है 17 to the power 2 into 17 to the power 5। तो इसको कैसे लिखा जाता है, पूरा निकाल के नहीं किया जाता है। इसको अगर सिंपली लिखूं तो मैं लिख सकता हूं 17 to the power 5 plus 2 या फिर 2 प्लस 5 लिख सकते हो, तो 17 टू the power 7 simplification का रिजल्ट है। या फिर अगर इसको मैं फॉर्मूला में लिखूं तो मान लो कोई नंबर a है to the power m plus कोई नंबर वही a है to the power n, then इसका रिजल्ट क्या होता है a to the power m plus n। तो ये इसका रिजल्ट होता है। ये इस चैप्टर में यूज होगा, इसलिए मैं पहले जनरली बता दे रहा हूं बुक के एग्जांपल के हिसाब से। 5 to the power 2 to the power 7, तो क्या होता है ऊपर के दो एक्सपोनेंट्स मल्टीप्लाई हो जाते हैं, तो ये क्या हो जाएगा 5 to the power 2 into seven हो जाता है, तो कितना हो जाएगा 5 टू the power 14 answer. या फिर ऐसे लिखूं तो a to the power m to the power n equals to a to the power m into n। समझ गए। अब है 23 to the power 10 divided by 23 to the power 7, तो इनटू में क्या हो रहा था, पावर ऐड हो रहा था, डिवीजन में सब्सट्रैक्ट हो जाएगा, तो क्या होगा 23 to the power 10 minus 7 equals to 23 to the power 3। तो ये क्या हो जाएगा a to the power m divided by a to the power n equals to a to the power m minus n। समझ गए। अब देखते हैं 7 to the power 3 into nine to the power 3। तो यहां पे नीचे के नंबर वहां पे सेम थे तो एक्सपोनेंट्स ऐड हो जा रहे थे। यहाँ पे दोनों पावर, एक्सपोनेंट्स मतलब क्या सर मत बोलना, पावर होता है एक्सपोनेंट्स का मतलब। यहाँ पे एक्सपोनेंट्स अगर सेम है तो ये नंबर क्या हो जाएगा, ये नंबर इनटू हो जाएगा। तो देखो ऐसा होगा seven to the seven into nine whole to the power three हो जाता है, तो सेवन नाइन जा sixty three to the power three. या फिर जनरल फॉर्मूला में लिखूं तो a to the power m into b to the power m equals to a into b to the power m। समझ गए। ये सारे हम अभी यूज करने वाले हैं तुम्हारे Exercise 1.6 में, तुम यूज करोगे। अभी मैं एग्जांपल में सॉल्व करके तुम्हारा कंसेप्ट क्लियर करा दूंगा। Before I move to that, pause the video and note it down. Important है, एमसीक्यू में ये आ सकते हैं, ये मुझे दिख रहा है क्योंकि इसमें सेट क्वेश्चन ही बनता था पहले भी। तो अभी देखो कि ये कौन सा पावर होता है, फ्रैक्शन वाला पावर। तो मैं एक एग्जांपल लेके समझा देता हूं। अगर मान लो तुम्हें दिया है four to the power one by two, मतलब ये होता है रूट ओवर ऑफ फोर। अगर मानो four to the nine to the power लिखते हैं, नाइन नहीं ट्वेंटी सेवन लिखते हैं ताकि निकल पाए, तो ये क्या हो जाएगा, टू हो जाएगा, रूट ओवर निकलेगा। Twenty seven to the power one by three मान लो अगर देता है तो इसको क्या बोलेंगे, क्यूब रूट हो जाएगा, equals to cube root of twenty seven होता है, जो कि थ्री होगा। थ्री इंटू थ्री, कितने बार एक नंबर को तीन बार मल्टीप्लाई करने पर ट्वेंटी सेवन निकलेगा, वो नंबर क्या होगा, थ्री होगा। Three into three nine, nine into three twenty seven. तो समझ गए ये फ्रैक्शन के पावर का क्या मतलब है। पर ये नहीं करना है तुम्हें, तुम्हें बस सिंप्लीफिकेशन सीखना है नंबर का। हाँ, इतना कॉम्प्लेक्सली तुम्हें नहीं देने वाला, ये टू टू the power three तुम्हें निकालना नहीं पड़ेगा। देखो हमें क्या, वो जो एक फॉर्मूला सीखे थे तभी, क्या a to the power m into a to the power a to the power m into b to the power n equals to क्या था, चलो देखते हैं, यहां पे डायरेक्ट यूज करते हैं। A to the power m into a to the power n equals to a to the power m plus n. तो two to the power two by three plus one by three equals to two to the power three by three, जो कि वन होता है, और two to the power one two होता है। और एक बात भी मैं बता देना चाहता हूं, कोई भी नंबर वो क्यों ना हो, x to the power zero हमेशा वन होगा। वो two to the power zero हो, three to the power zero, one to the power zero, minus one to the power zero, किसी का भी अगर पावर जीरो है तो आंसर वन होगा। समझ गए? वो एक लाइन याद कर लो, वो एक पॉइंट, ये स्टार लगा देता हूं। चलो अब देखते हैं seven to the power one by five divided by seven to the power one by three. तुम्हें ऐसे नंबर बोलेगा और क्या बोलेगा क्वेश्चन में, सिंप्लीफाई। ये एमसीक्यू में भी आ सकता है, चार ऑप्शन में से सिलेक्ट करो कौन सा सिंप्लीफाइड फॉर्म है। तो तुम्हें पता है डिवीजन में क्या होता है, सब्सट्रैक्शन होता है। Seven to the power one by five minus one by three. तो अगर मैं आगे बढ़ूं तो सेवन टू the power five और थ्री का एलसीएम क्या निकलेगा, फिफ्टीन निकलेगा। ये five three fifteen divided by five, three बचेगा ऊपर थ्री माइनस फाइव, तो seven to the power minus two by fifteen. Normal subtraction था, जैसे करते हैं वैसे करना, फ्रैक्शन का सब्सट्रैक्शन उम्मीद है आता ही होगा आप लोगों को। Three to the power one by five to the power four, तो यहां पे क्या होता था, to the power one by five into four हो जाता था। तो ये क्या हो जाएगा, three to the power four by five. खलास। अब देखते हैं नेक्स्ट नंबर थर्टीन है, यहां पे एक्सपोनेंट सेम है और ये जो नंबर है ये अलग अलग है, थर्टीन और सेवनटीन। तो यहां पे क्या होता था, thirteen into seventeen to the power one by five, तो ये निकल जाएगा two twenty one to the power one by five. Sir क्या मल्टीप्लीकेशन कर दियो, तुम्हारा भी ये स्पीड आ जाएगा, बस थोड़ा प्रैक्टिस करो, समझ गए।
और ऐसा नंबर आने वाला है। और कंग्रेचुलेशन, हमने ये चैप्टर खत्म कर दिया। इंपॉर्टेंट चैप्टर था, बड़ा चैप्टर था। इसी के साथ खल्लास होता हुआ पूरा का पूरा चैप्टर तो मुझे लेना पड़ेगा तुमसे विदा। जाते जाते बता देना चाहता हूं, मैथ में फील अगर लाना है, मैथ में फील करना है, अगर इस सब्जेक्ट को, इस सब्जेक्ट में अच्छे नंबर नहीं आते थे तो आप आएंगे 95% प्लस, और पहले आते थे तो आप और अच्छे आएंगे। इसके लिए तुम्हें ZAKAS Classes से जुड़ना पड़ेगा, आप सारे वीडियोस देखने पड़ेंगे, मेरे बात माननी पड़ेगी, फिर बोलना 100 भी फोड़ दोगे एग्जाम में। तो इसी के साथ मैं लेता हूं तुमसे विदा। जाते जाते फिर से एक बात बता दूं, मैथ, साइंस, इंग्लिश क्लास 6 से लेके क्लास 10 तक लेक्चर वीडियोस अलोंग विथ एमसीक्यूज भी देंगे टर्म 1 के लिए, with imported notes in the description box, अभी भी चेकआउट कर सकते हो और सारे लिंक भी हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। सारा कुछ जितना भी मिलेगा क्लास 6 से क्लास 10 तक फ्री में सब कुछ क्वालिटी कंटेंट ZAKAS Classes में मिलेगा। तो मैं लेता हूं तुमसे विदा, इसी के साथ मैं लेता हूं तुमसे विदा, मिलते हैं अगले वीडियोस में, तब तक पढ़ते रहो ZAKAS Classes, देखते रहो। जय हिंद, वंदे मातरम। ये भी नोट कर लो।